नंबर में क्या कह रहा? एक जोड़ कोट स्क्वायर ए बटा एक जोड़ टेन स्क्वायर ए। ठीक है, अब याद करो, देखो ये क्या होता है, एक जोड़ कोट स्क्वायर ए होता है कोसेक स्क्वायर ए। ये सबको याद रखना है, ठीक है, ये सूत्र को याद रखना बहुत जरूरी है ताकि एग्जाम में अच्छी तरह से आप लोग इसको सॉल्व कर सको और प्रैक्टिस तो ज़्यादातर करना है। एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा, एक जोड़ टेन स्क्वायर ए क्या हो जाएगा, ये हो जाता है sec square A, sec square A, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग क्या करेंगे, कोसेक को हम लोग एक बटा साइन बोलते हैं, तो यहाँ साइन स्क्वायर ए हो गया। सेक को हम लोग एक बटा कोस बोलते हैं, तो ये हो गया एक बटा कोस, चूंकि यहाँ स्क्वायर है इसलिए यहाँ कोस स्क्वायर ए हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस सबसे नीचे वाले को ये ऊपर वाला के साथ गुना करेंगे, तो कोस स्क्वायर ए गुना एक कितना हो जाएगा, कोस स्क्वायर ए हो जाएगा बटा में। अब इसको हमें इससे गुना करना है, तो साइन स्क्वायर ए को एक के साथ गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर ए हो जाएगा, होगा। याद करो कोस बटा साइन होता है कोट, कोस बटा साइन क्या होता है कोट, साइन बटा कोस, यदि साइन बटा कोस है तो ये हो जाता है टेन, वहीं कोस बटा साइन, कोस बटा साइन तो ये हो जाएगा कोट। अब चूंकि ये स्क्वायर है तो स्क्वायर लगाओ, आई बात समझ में, कोई दिक्कत? तो देखो ऑप्शन नंबर कितना है, कोट स्क्वायर ए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बारह का ऑप्शन नंबर सी हो गया, ठीक है।